नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम अपना इकाई 2 पढ़ रहे हैं और इसमें हमने भक्तिकाल को कंप्लीट करने के पश्चात रीतिकाल को शुरू कर दिया है और रीतिकाल का आज हमारा सेकंड पार्ट है। पहले पार्ट में हमने रीतिकाल की जो प्रमुख प्रवृत्तियां थी और साथ ही साथ रीतिकालीन जो पृष्ठभूमि रही है उसके बारे में discuss कर लिया है। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके इकाई 2 के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे रीतिकाल, इसके नामकरण और काल विभाजन के साथ साथ आलोचकों की नज़र में रीतिकाल क्या है, इन दो टॉपिक्स को हम आज क्लियर करने जा रहे हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं ये। रीतिकाल के संबंध में कई बार यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, न सिर्फ यूजीसी नेट की परीक्षा में और इसके साथ ही साथ जो अन्य हिंदी से रिलेटेड परीक्षाएँ होती हैं उनमें भी ये प्रश्न बनने की संभावना रहती है। और लेक्चर शुरू करने से पहले दोस्तों एक और महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अगर आप चाहते हैं कि जो भी चीज़ें आप इस लेक्चर से अभी पढ़ेंगे उनको आप फिर से रिकलेक्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए। वहाँ पर हम जितने भी हमारे लेक्चर से प्रश्न बनते हैं उनको वहाँ पर हम क्विज़ के ज़रिए कंप्लीट करते हैं। तो आप चाहें तो टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले हम देख लेते हैं Ritikal ka namkarn और उसके प्रस्तोता। तो देखिए, Ritikal ka namkarn और उसके प्रस्तोता को करने से पहले सबसे पहले हमने देखिए पीछे वाले लेक्चर में भी ये बात की थी कि जो रीतिकाल था वो अधिकतर क्या माना जाता है, उसको हरास पतन का काल माना जाता है। किसका? मुगलों का तो माना ही जाता है, साथ ही साथ जो हम पूरे भारतवर्ष की अगर बात करें तो उस वक्त भी एक तरीके से क्या था, वो अंधकार का ही काल उसको माना जा सकता है। तो इसी के चलते आप जितना भी नामकरण देखेंगे रीतिकाल का, लगभग सभी का एक ही सार निकलता है कि वो क्या है, वो अपकर्ष काल है या फिर वो क्या है, अंधकार काल है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले रीतिकाल की जो समय सीमा थी वो कब से कब तक मानी जाती है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार माने तो ये 1643 से 1843 के आसपास तक का समय जो है माना जाता है। ठीक है, तो सर्वविदित भी लगभग यही है। इसके अलावा अगर हम बात करें रीतिकाल के नामकरण उसके प्रस्तोता की, तो सबसे पहले जो इसको अंधकार काल नाम दिया है, देखिए ये त्रिलोचन ने दिया है। तो त्रिलोचन को अंधकार काल नाम इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि जो रीतिकाल का पूरा का पूरा समय रहा एक तरीके से ये क्या था, अंधेरे का युग था। यहाँ पर अराजकता थी, अन्याय था, ये सारी चीज़ें यहाँ पर व्याप्त थी। इसी के चलते इन्होंने क्या कहा, इसको अंधकार काल की संज्ञा दी है। देखिए दूसरे जो महत्वपूर्ण नाम है इसमें वो है, लगभग तीन इसमें जो आलोचक हैं वो शामिल हैं।
रमाशंकर शुक्ल रसाल, भागीरथ मिश्र और राम कुमार वर्मा। तो ये तीनों क्या कहते हैं, देखिए इन तीनों ने इसको कहा है कलाकाल। कलाकाल का मतलब कि जहाँ पर जो भी आपके साहित्यकार थे, रचनाकार थे, उन्होंने अपनी कला को एक तरीके से प्रदर्शित किया, लेकिन कुछ हद तक, जैसे कि हम पीछे वाले लेक्चर में कर चुके हैं कि सिर्फ राजाओं को प्रसन्न करने के लिए श्रृंगारिक रचनाएं रची, ठीक है। तो अपनी कला को इन्होंने क्या किया, दिखाया राजा के समक्ष अलग अलग तरीके से, अलग अलग अलंकारों के जरिए या कुछ अन्य चीज़ों के जरिए। तो इसलिए इसको कलाकारी कहा उन्होंने कि ये क्या है, कलाकाल है। जो भी जितने भी रचनाकार रहे हैं या साहित्यकार हुए हैं, ये उनकी कला का परिणाम है। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद जो अगला नाम है वो है रीति काव्य। तो रीति काव्य किसने नाम दिया है, देखिए ये जॉर्ज ग्रियर्सन ने दिया है। और जॉर्ज ग्रियर्सन की जो महत्वपूर्ण पुस्तक है देखिए हिंदी साहित्य के इतिहास से रिलेटेड, वो है आपका modern vernacular literature of Hindustan. तो इसमें इन्होंने देखिए क्या कहा है, इसका जो 7वां अध्याय है उसको इन्होंने रीति काव्य कहा है। तो कई बार हो सकता है परीक्षा में इस तरीके से पूछा जाए कि जॉर्ज ग्रियर्सन का जो ग्रंथ है modern vernacular literature of Hindustan, उसके कितने अध्याय में इन्होंने रीतिकाल को रीति काव्य कहा है, या फिर इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है ग्रियर्सन ने रीतिकाल को क्या नाम दिया है, तो ये है रीति काव्य। ये चीज़ें भी याद रखना बहुत ज़रूरी है। इनके संबंध में जो सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि इन्होंने देखिए इसके अंतर्गत, किसके, रीति काव्य के अंतर्गत कितने कवियों को रखा है या किन किन कवियों को रखा है प्रमुखता से। सबसे पहले इन्होंने केशव, बलभद्र, सुंदर, चिंतामणि, भूषण और मतिराम के साथ साथ प्रताप शाही को रखा है रीति काव्य के अंतर्गत, जबकि ये बिहारी की गणना इसमें नहीं करते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है कि इन्होंने बिहारी को इसमें स्थान नहीं दिया है रीति काव्य में। किसने, जॉर्ज ग्रियर्सन ने। तो ये यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ग्रियर्सन बिहारी को जगह नहीं देते हैं, जबकि बलभद्र, जिनके बारे में हम पहले ही पढ़ चुके थे रीति काव्य के अंतर्गत, जो भक्तिकालीन गौण काव्य से ही जिसकी शुरुआत हो गई थी, है ना। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप इसको एक बार ज़रूर याद रखिएगा। आगे है देखिए कि रीतिकाल नाम किसने दिया है, ये हम सब जानते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का दिया हुआ नाम है। तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो या उनके समेत जो अन्य कई महत्वपूर्ण आलोचक हैं, उन्होंने रीति का अर्थ क्या लिया है यह स्पष्ट करने के लिए किया था कि रीति से क्या आशय है या अभिप्राय है कि अनुकरण करने की प्रवृत्ति। तो देखिए अनुकरण किसका करते थे, जो भी आपके संस्कृत के आचार्य हुए हैं पहले, उनका ही रीतिकालीन कवियों ने क्या किया, अनुकरण किया और उसी रीति उसी परिपाटी के अनुसार वो रचनाएं रचते गए और उसके आधार पर ही उनको अलग अलग भागों में विभक्त किया। तो इसी के चलते आचार्य रामचंद्र शुक्ल वो सर्वविदित जो मत है वो क्या है, रीतिकाल है, इसीलिए इसको रीतिकाल की संज्ञा दी जाती है।
आगे है देखिए अलंकृत काल। तो अलंकृत काल नाम किसने दिया? ये दिया मिश्र बंधुओं ने, ठीक है। तो ये नाम भी कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि अलंकारों की अधिकता थी, या जो भी आप कह सकते हैं कि अलंकृत मतलब आभूषित या आभूषण होता है एक तरीके से, कि कविता को अलंकृत करने के लिए जिन चीज़ों की जरूरत पड़ती है उसको ही क्या किया, अलंकृत काल का नाम दिया। क्योंकि जितने भी आपके जो साहित्यकार थे या रचनाकार थे किसी न किसी राजा के आश्रय में रहते थे और इसीलिए वे अलंकारों को उसमें ज़्यादा प्रयोग करते थे, है ना, अलंकरण करते थे कविता का, तभी इसका नाम क्या दिया, अलंकृत काल दिया गया है। नेक्स्ट है देखिए श्रृंगार काल। तो श्रृंगार काल ये बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, ये विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने दिया है। तो देखिए विश्वनाथ प्रसाद मिश्र बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है। श्रृंगार काल इन्होंने इसको क्यों दिया है, यहाँ पर ये वाली परिभाषा को हम फिर देखेंगे आराम से। पहले हम देख लेते हैं लास्ट में किसने कहा था अपकर्ष काल। तो अपकर्ष काल किसने कहा इसको, गणपति चंद्र गुप्त जी ने। तो देखिए गणपति चंद्र गुप्त इसको अपकर्ष काल क्यों मानते हैं, ये चीज़ भी अपने आप में समझना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि उत्कर्ष का काल तो ये नहीं रहा है ना, कि यहाँ पर साहित्यिक जो रचनाएं रची गई थी वो कैसी थी, सिर्फ और सिर्फ श्रृंगार परक थी या दरबारी काव्य था, उसमें वीर काव्य का भी उसमें कहीं ना कहीं प्रभाव है, लेकिन समाज सुधारक इसमें कोई भी रचना ऐसी देखने को नहीं मिलती है जो प्रमुख हो, ठीक है। तो इसलिए इन्होंने इसको क्या कहा कि ये अपकर्ष का काल है, ना कि उत्कर्ष का काल माना है। ये है गणपति चंद्र गुप्त के अनुसार। तो कई बार ये भी परीक्षा में पूछा जा सकता है। यहाँ पर देखिए जो ये हमने कोटेशन रखी है आचार्य रामचंद्र शुक्ल की, तो जो इन्होंने श्रृंगार काल नाम दिया विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने, तो ये विश्वनाथ प्रसाद मिश्र का जो सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ कौन सा माना जाता है, देखिए हिंदी साहित्य का अतीत, है ना। तो इसमें इन्होंने क्या किया है, अलग अलग तरीके से बांटा है और वहाँ पर इन्होंने नाम क्या दिया है कि ये श्रृंगार काल है। ये कहते हैं कि वास्तव में श्रृंगार ही वीर, श्रृंगार और वीर इन्हीं दो रसों की कविता इस काल में हुई है, ये शुक्ल जी ने कहा है। और इसी चीज़ को आगे विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जो है कंटिन्यू करते हैं। देखिए इससे इस काल को रस के विचार से कोई श्रृंगार काल कहे तो कह सकता है। तो श्रृंगार काल के संबंध में या श्रृंगार काल कहा जा सकता है, ये चीज़ कौन मानते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल भी मानते हैं, है ना। तो शुक्ल बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, इसको कहीं भी किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। तो रीतिकाल के संबंध में इन्होंने ये चीज़ कही थी, हालांकि इन्होंने खुद नाम इसको क्या दिया, रीतिकाल नाम दिया, लेकिन साथ ही साथ ये भी कहते नजर आते हैं कि अगर इसको कोई श्रृंगार काल कहे तो वो कह सकता है। तो ये था पूरा का पूरा Ritikal ka namkarn और उसके प्रस्तोता कि किस आलोचक ने या किस विद्वान ने रीतिकाल को क्या नाम दिया है। यहाँ से प्रश्न 101% किसी न किसी परीक्षा में ज़रूर पूछा जाता है, तो आपने इसको अच्छे से याद कर लेना है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या आप स्क्रीनशॉट नहीं लेना चाहते तो आप टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए, वहाँ पर आपको इसकी PDF भी मुहैया करवा दी जाएगी। चलिए अब हम देख लेते हैं रीतिकाल के जो प्रमुख प्रवर्तक थे या फिर इसके जो प्रस्तोता हैं उनके बारे में जान लेते हैं। अलग अलग विद्वान अलग अलग इसके मत। जैसे ही देखिए नामकरण अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तरीके से किया, वैसे ही रीतिकाल के जो प्रवर्तक थे अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग माने हैं। इसमें जो महत्वपूर्ण हैं ये तीन ही हैं। सबसे पहले आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, इन्होंने कृपाराम को माना है रीतिकाल का प्रवर्तक। तो कृपाराम के बारे में हमने पीछे वाले अपने जो भक्तिकाल के अंतर्गत जो भक्तिकालीन गौण काव्य थे उनमें हमने अच्छे तरीके से इनको पढ़ लिया था कि कृपाराम कौन थे और इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है देखिए कौन सी है, हित तरंगिणी। तो वहीं से मानते हैं कि ये रीतिकाल का प्रवर्तन हुआ था। तो ये तो हो गया कालक्रम की दृष्टि से कि कालक्रम की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे पहले कहाँ से माना जाता है, कृपाराम से ही रीतिकाल का प्रवर्तन माना जाता है और कृपाराम को प्रवर्तक के रूप में देखा जाता है। देखिए कालक्रम की दृष्टि से, तो कालक्रम की दृष्टि से कौन है, कृपाराम। मानते कौन है, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। दूसरा है देखिए आपका डॉक्टर नगेंद्र, ये कहते हैं केशवदास को रीतिकाल का प्रवर्तक। तो रीतिकाल का प्रवर्तक ही केशव को मानते हैं। देखिए रचनाकार व्यक्तित्व की समृद्धि की दृष्टि से, है ना, कि जो भी आपके क्या है रचनाकार का व्यक्तित्व की समृद्धि थी वो किस में देखने को मिलती है, ये केशव में देखने को मिलती है। और इसीलिए इन्होंने केशव से इसका क्या माना है, एक तरीके से प्रारंभ माना है रीतिकाल का। और केशव का जो समय है देखिए 1555 से 1617 तक का, ठीक है। लेकिन इसके अलावा जो सर्वमान्य मत है या फिर यूं कहें आचार्य रामचंद्र शुक्ल या बच्चन सिंह, ये मानते हैं चिंतामणि से किसका, रीतिकाल का प्रवर्तन। तो जो आपके चिंतामणि हैं देखिए इनको किसके आधार पर माना है, चिंतामणि को रीति की अखंड परंपरा चलाने की दृष्टि से रीतिकाल का प्रवर्तक माना जाता है। तो ये चीज़ क्या है, ये मानते हैं आपके डॉक्टर बच्चन सिंह और आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो इसके आधार पर ये क्या है कि जो सर्वमान्य मत है वो चिंतामणि को ही माना जाता है, क्योंकि चिंतामणि के बाद आप देखेंगे कि लगातार जो है आपकी रीतिकालीन रचनाएं रची गई। और इसी के चलते जो डॉक्टर नगेंद्र हैं देखिए ये शुक्ल का यहाँ पर थोड़ा सा क्या करते हैं, ये इनका एक तरीके से इनका विरोध करते हैं कि चिंतामणि के बाद जो है जो भी रचनाएं हुई वो स्वाभाविक था कि वो होनी ही थी, तो इसलिए उसको प्रवर्तक नहीं माना जाता। लेकिन फिर भी सर्वविदित मत यही है कि चिंतामणि त्रिपाठी से ही क्या है रीतिकाल का प्रवर्तन माना जाता है, ठीक है। तो ये हो गए अलग अलग विद्वानों के द्वारा बताए गए अलग अलग प्रवर्तक। तो आपको यहाँ से याद क्या रखना है, कालक्रम की दृष्टि से कौन आता है पहले, या फिर व्यक्तित्व, रचनाकार के व्यक्तित्व की दृष्टि की समृद्धि की दृष्टि से, या फिर रीतिकाल की जो अखंड परंपरा चलाने की दृष्टि से। तो तीन दृष्टियों से देखिए अलग अलग हैं, ये आपसे यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो चलिए ये होगी बात रीतिकाल के प्रवर्तक की। अब हम देख लेते हैं रीतिकाल का जो काल विभाजन है कि इसको कैसे कैसे विभाजित किया गया है, कितने भागों में इसको बांटा गया है।
सबसे पहले अगर बात करें देखिए विश्वनाथ प्रसाद मिश्र की ही, हिंदी साहित्य का जो अतीत है इनकी प्रमुख रचना, इसमें इन्होंने जो रीतिकाल है देखिए उसको अलग अलग तीन भागों में विभाजित किया है और यही इनका जो काल विभाजन है सर्वविदित है या सर्वमान्य है, है ना। तो जितना भी आपका रीतिकाल का अध्ययन माना जाता है उनमें से जो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र का विभाजन है सब लोग उसका ही अनुसरण करते हैं, है ना। तो ये क्या है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इनके आधार पर ही रीतिकाल को माना जाता है। सबसे पहली बात है इन्होंने इसको रीतिबद्ध नाम दिया, दूसरा रीति सिद्ध में बांटा और तीसरा रीति मुक्त कवियों में इनको बांटा। तो देखिए रीतिबद्ध से मतलब इनका था क्या था कि जो रचना लक्षणों और उदाहरणों से युक्त होती है। लक्षण मतलब जिनमें लक्षण हो किसके, आपके काव्य के, या जितनी भी चीज़ें हैं जैसे अलंकारिकता होगी, श्रृंगारिकता वगैरह वगैरह होगी, जो भी सारी चीज़ें हैं उनको लक्षण ग्रंथ माना जाता है। <clears throat> ठीक है, तो ये क्या थी, इसमें लक्षणों और उदाहरणों से युक्त होती हैं रीतिबद्ध जो कवि हैं उनकी रचनाएं। ठीक है, तो इसमें जो प्रमुख नाम है देखिए केशव, सेनापति, जसवंत सिंह, मतिराम देव और भिखारी दास के साथ साथ पद्माकर। तो ये इन्होंने रीतिबद्ध के अंतर्गत रखे। दूसरा जो इनका उप विभाजन किया इन्होंने वो किया रीति सिद्ध का। तो रीति सिद्ध में जो इन्होंने एक ही कवि को शामिल किया है वो कौन है आपके, वो हैं बिहारी लाल। ठीक है, तो बिहारी लाल या बिहारी जिनको कहा जाता है और जिनकी बिहारी सतसई जी की प्रमुख रचना है, ये हम आगे विस्तार से इसको पढ़ेंगे। यहाँ पर हमने सिंपली ये देखना है कि कितने भागों में विभाजित किया और कौन कौन से उसमें कवि रखे हैं। तीसरा जो इनका काल रहा देखिए ये रीति मुक्त रहा। इसमें इन्होंने रसखान, शेख आलम, घनानंद ठाकुर, बोधा और द्विजदेव इनको रखा है। तो देखिए यहाँ पर जो रसखान नाम है इसको हमने पहले ही discuss कर लिया था, है ना। तो यहाँ पर अन्य जो कवि हैं इनको भी हम आगे विस्तार से जानेंगे। तो ये तीन तरीके से इन्होंने काल विभाजन किया है और यहीं से ही आगे के जो कवि हैं, अन्य जो विद्वान हैं, उन्होंने भी इसको आधार मानकर अपना अपना काल विभाजन बताया है। ठीक है, अब है देखिए इसके बाद जो दूसरा काल विभाजन किया है वो क्या है, बच्चन सिंह के अनुसार रीतिकाल का काल विभाजन। तो बच्चन सिंह हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास इन्होंने लिखा है। इसमें ये क्या लिखते हैं देखिए, इन्होंने पहले लिख दिया, जैसे रीति सिद्ध है तो इन्होंने सिद्ध रीति या बद्ध रीति, इस तरीके से बद्ध को पहले लिख दिया और रीति बाद में लिख दिया। तो ये चीज़ इनकी महत्वपूर्ण मानी जाती है। तो देखिए सबसे पहले इन्होंने रीति बद्ध रखा इसमें, या बद्ध रीति जिसको कहा जाता है, इसको इन्होंने आगे क्या किया, दो भागों में विभाजित कर दिया, एक रीति चेतस या दूसरा काव्य चेतस, या जो रीति के प्रति सचेत रहे और दूसरा ये कहते हैं कि जो काव्य के प्रति सचेत थे उन कवियों को इन्होंने इसके अंतर्गत रखा है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम रीति चेतस की अगर बात करें तो इसमें इन्होंने चिंतामणि, जसवंत सिंह, भिखारीदास, प्रताप शाही, गवाल को रखा है।
तो ये कवि माने इन्होंने जो रीति के प्रति क्या थे, सचेत थे, या ये क्या थे, रीतिबद्ध थे। दूसरे इन्होंने रखे काव्य चेतस, जो काव्य के प्रति क्या थे, सचेत थे। इसमें मतीराम हो गया, भूषण, देव और पद्माकर। ठीक है, तो इसको इन्होंने, इनको स्थान दिया इन्होंने काव्य चेतस के अंतर्गत। हालांकि ये आते किसके अंतर्गत हैं सारे, ये आएंगे आपके जो बद्ध रीति कवि हैं वो। उसके अलावा जो दूसरे हैं देखिए मुक्त रीति कवि, तो मुक्त रीति या रीति मुक्त जो कवि रखे इन्होंने वो रखे क्लासिक कवि और स्वच्छंद कवि। तो इनके भी इन्होंने दो पार्ट कर दिया आगे। क्लासिक कवि में देखिए कौन आता है, बिहारी। तो इन्होंने भी बिहारी एक को ही इसमें रखा है, किसमें, क्लासिक कवि में। और स्वच्छंद कवि, स्वच्छंद कवि से मतलब है इनका जो रीति मुक्त के अन्य जो कवि थे उनको उन्होंने स्वच्छंद कवियों में रखा है। ठीक है, जैसे आलम हो गया, घनानंद हो गया, ठाकुर, बोधा और द्विजदेव, तो इनको ये मानते हैं स्वच्छंद कवि। यहाँ पर जो बच्चन सिंह है देखिए वो क्या मानते हैं कि रीति मुक्त उनको कहना एक तरीके से ठीक नहीं है। हालांकि वो रीति में रहकर भी लिख रहे थे, जैसे ठीक वैसे ही जैसे मुक्तक छंद का एक तरीके से क्या करना है कि उनका त्याग करना है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ छंद तो उसमें रहते हैं। ठीक वैसे ही कहते हैं कि रीति की उसमें क्या थी, कुछ ना कुछ चीज़ें थी, तो इसलिए उनको रीति मुक्त नहीं कहा जा सकता कि रीति से वो मुक्त पूरी तरह से नहीं थे, इसलिए इन्होंने उनको स्वच्छंद कवि कहा है। ठीक है, तो इसके अलावा जो तीसरा इनका काल विभाजन रहा, सॉरी उपविभाजन रहा देखिए इसका, वो था रीति इत्र। रीति इत्र मतलब रीति से परे जो कुछ एक रचनाएं रची गई थी उसमें इन्होंने किसी कवि को वैसे शामिल इसमें अपने ग्रंथ में नहीं किया है। तो बच्चन सिंह के अनुसार क्या है, रीतिकाल का जो विभाजन है वो इस तरीके से इन्होंने तीन तरीके से किया है। इन्होंने बद्ध, मुक्त और रीति इत्र, तो ये तीन चीज़ें इन्होंने रखी हैं। आगे हम विस्तार से जानेंगे कि इन्होंने कि कौन कौन से कवि हैं, उनके जो प्रमुख हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम देख लेते हैं। इसके बाद देखिए जो काल विभाजन है ये क्या है शुक्ल और नगेंद्र के अनुसार। तो देखिए शुक्ल जी ने रीतिकाल के कवियों को दो भागों में ही बांटा है। आप देखते हैं कि जैसे इनका भक्तिकाल था उसको उन्होंने 6 प्रकरणों में बांटा था, उसमें 6 प्रकरण है। जबकि रीतिकाल में इनके कितने प्रकरण हैं देखिए 3 प्रकरण है। कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि किस प्रकरण में उन्होंने कौन सी बात कही है, किस कवि को रखा है। ठीक है, तो रीतिकाल को इन्होंने मेनली 3 प्रकरण रखे हैं रीतिकाल के, और उसमें इन्होंने रीति कवियों को 2 भागों में विभक्त किया है। तो पहला प्रकरण क्या है इनका, सामान्य सा जो है कि रीतिकाल सामान्य परिचय, या जिसको उत्तर मध्यकाल ये कहते हैं, उसका सामान्य परिचय। और उसके बाद अगला जो है देखिए प्रकरण 2, वो है रीति ग्रंथकार कवि उसमें रखे हैं। और रीति ग्रंथकार कवियों की संख्या इन्होंने लगभग 57 कवियों को उसमें स्थान दिया है। कौन कौन से कवि हैं ये भी हम आगे वाले लेक्चर में विस्तार से पढ़ेंगे, उनमें से जो प्रमुख हैं। दूसरा इन्होंने रखा रीतिकाल के अन्य जो कवि हैं, तो अन्य कवियों की संख्या कितनी है उसमें देखिए 46। तो लगभग इतने कवि देखिए 57 और 46, तो इतने कवियों को इन्होंने क्या किया है, रीतिकाल के अंतर्गत रखा है। तो रीतिकाल को इन्होंने कुछ ज़्यादा भागों में विभाजित आगे नहीं किया, सिर्फ रीति ग्रंथकार कवि और रीतिकाल के अन्य कवि, तो ये दो भागों में इन्होंने इसको बांटा है। डॉक्टर नगेंद्र ने देखिए क्या किया है, इन्होंने रीतिकाल का उपविभाजन के अंतर्गत रीति कवि, रीति सिद्ध और रीति मुक्त कवि रखे। तो देखिए जहाँ पर पहले हमने बात की रीतिबद्ध की, वहाँ पर इन्होंने सिंपली क्या लिखा, रीति कवि, और रीति सिद्ध को ये रीति सिद्ध ही लिखते हैं और रीति मुक्त को भी रीति मुक्त ही कहते हैं। लेकिन इनकी जो महत्वपूर्ण बात है देखिए वो क्या है, वो है कि रीति सिद्ध जो कवि थे उनको इन्होंने दो श्रेणियों में रखा है। यहाँ रीति सिद्ध हो गया, यहाँ रीतिबद्ध होना चाहिए, ठीक है। इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा कि इनको इन्होंने क्या है, दो श्रेणियों में रख दिया है। तो कौन कौन सी दो श्रेणियां हैं देखिए वो, जैसे आपका सबसे पहले है आचार्य कवि और दूसरे आते हैं आपके काव्य कवि। तो देखिए जो आचार्य कवि हुए हैं उनके उन्होंने आगे क्या कर दिए, चार भाग कर दिए, ठीक है। तो ये इनकी महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है। तो आप चाहें तो यहाँ पर अगर आपको पता ना चल रहा हो तो ये है देखिए रीति कवि। इन रीति कवियों को इन्होंने पहले कितनी श्रेणियों में किया है, दो श्रेणियों में विभाजित किया, आचार्य कवि और आपका काव्य कवि। आचार्य कवियों के आगे चार श्रेणी रखते हैं, जैसे सर्वांग निरूपक, रस निरूपक, छंद निरूपक और अलंकार निरूपक। तो आपने कई बार देखा होगा यूजीसी की परीक्षा में इस तरीके से ही प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन सा इनमें सर्वांग निरूपक है, कौन सा छंद निरूपक है, कवि है या कौन सा ग्रंथ कैसा है। तो इसके आधार पर जो बच्चन सिंह है वो कहते हैं कि जो डॉक्टर नगेंद्र ने इनको अलग अलग श्रेणियों में रखा है उससे कहीं ना कहीं थोड़ी सी गड़बड़ पैदा हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि देखिए कुछ एक साहित्यकार ऐसे हुए हैं जिन्होंने आपके छंद निरूपक ग्रंथ भी लिखे हैं, रस निरूपक ग्रंथ भी लिखे हैं, तो उनको बार बार हमें इधर उधर देखना पड़ेगा। तो इसलिए ये थोड़ा सा गड़बड़ पैदा करने वाला मानते हैं डॉक्टर बच्चन सिंह, ठीक है। तो यहाँ से महत्वपूर्ण चीज़ है कि जो जितने भी आपके सर्वांग निरूपक हैं, रस निरूपक हैं या छंद निरूपक हैं या विशिष्टांग निरूपक कभी भी इसके अंतर्गत आते हैं, तो उनको ये जितने भी निरूपक हैं ये किसने माने हैं, ये डॉक्टर नगेंद्र ने माने हैं। ये चीज़ महत्वपूर्ण है। तो ये तो हो गया पूरा का पूरा जो रीतिकाल है उसका विभाजन कि किस आलोचक ने किस तरीके से इसको विभाजित किया है। और शुक्ल का यहाँ पर महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि इन्होंने सिंपली दो भागों में इसको विभक्त किया है। चलिए अब हम देख लेते हैं इसके बाद कि आलोचकों की दृष्टि में रीतिकाल क्या है। देखिए सबसे पहले हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि इस समय आर्थिक दृष्टि से समाज में स्पष्ट रूप से दो श्रेणियां हो गई। एक तो उत्पादक वर्ग, जिसमें प्रधान रूप से किसान और किसानी से संबंध रखने वाली जातियां जैसे बढ़ई, लोहार, कहार, जुलाहा इत्यादि था। और दूसरा वर्ग भोक्ता, भोक्ता मतलब राजा, रईस, नवाब इत्यादि या भोक्तृत्व यह देखिए, या भुक्तकृत्व का सहायक था। तो देखिए कहने का मतलब क्या है कि इनका मतलब ये था कि इस आर्थिक दृष्टि से समाज में क्या थी, अलग अलग दो श्रेणियाँ थी। जैसे हमने सामंती व्यवस्था की जो बात की, एक तरफ जो गरीब तबका था, दूसरी तरफ क्या राजा रईस थे, ठीक है। तो इस वजह से ये मानते हैं कि ये जो काल है ये क्या है, एक तरीके से सही नहीं है, ठीक है। दूसरा देखिए डॉक्टर बच्चन सिंह ये मानते हैं कि रीतिकाल कालीन जो कवि हैं ये कविता के सौदागर थे, ठीक है। कविता के सौदागर किसने कहा है, देखिए बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है, हो सकता है इसको पूछा जाए। तो ये डॉक्टर बच्चन सिंह मानते हैं कि रीतिकाल के जो कवि हैं वो सौदागर क्यों हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी रचना को एक तरीके से क्या है, जैसे मानो सौदा कर लिया हो, ठीक है, वो राजाओं को खुश करने के लिए ही रचनाएं रच रहे थे। तीसरे हैं मार्कंडे वाजपेयी। तो इनकी जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए, गुंडेपन और शोहदेपन की हरकत। तो कई बार परीक्षा में ये चीज़ पूछी जाती है कि गुंडेपन और शोहदेपन की हरकत मार्कंडे वाजपेयी ने किस काव्य को कहा है, तो ये है रीति काव्य को। या प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि रीति काव्य को मार्कंडे वाजपेयी ने क्या कहा है, ठीक है। या फिर इस तरीके से पूछा जा सकता है कि रीति काव्य का गुंडेपन और शोधेपन की हरकत किसने कहा है, तो होगा मार्कंडे वाजपेयी। तो एक प्रश्न को कई तरीके से आपको घुमा फिरा कर पूछा जा सकता है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। चलिए आखिर में अब हम देख लेते हैं आलोचकों की दृष्टि में ही रीतिकाल। इसमें जो महत्वपूर्ण नाम है डॉक्टर रामकुमार वर्मा का। इनके संबंध में हमने पहले भी कहा था कि इन्होंने इस काल को क्या नाम दिया है, कलाकाल नाम दिया है। और कलाकाल नाम देना ये कहते हैं कि समीचीन ज्ञात होता है। क्यों? क्योंकि रीति काव्य और श्रृंगार काव्य के साथ साथ इस काल में इतनी अधिक प्रवृत्तियां, विचारधाराएं और ललित शिल्प की साधनाएं दृष्टिगत होती हैं कि उनमें कला का प्रांजल रूप अनायास ही दृष्टिगत होता है। तो कहने का मतलब क्या है कि जो हमने पहले भी कहा था कि इसको कलाकाल इसलिए कहा जाता है क्योंकि राजाओं को खुश करने के लिए उन्होंने अलग अलग जो प्रवृत्तियां, अलग अलग विचारधाराएं, ललित शिल्प की साधनाएं अपनाई। इसी के चलते इन्होंने क्या कहा कि उन्होंने अपनी पूरा जो भी कला थी वो राजा के समक्ष एक तरीके से बिखेर दी थी उनको खुश करने के लिए, इसीलिए इसको कलाकाल नाम कहते हैं, रामकुमार वर्मा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए श्याम सुंदर दास, ये कहते हैं कि राजाओं से पुरस्कार पाने तथा जनता द्वारा सम्मानित होने के कारण रीतिकाल की कविता श्रृंगार रसमयी हो गई हैं और अन्य प्रकार की कविताएं उनके सामने दब सी गई हैं। तो ये चीज़ भी वही है कि जितनी भी कविताएं रची गई थी वो सिर्फ और सिर्फ राजाओं को खुश करने के लिए और उनसे अपना आजीविका को सही तरीके से बनाए रखने के लिए, उनसे पुरस्कार पाने के चलते ही इन्होंने क्या किया, इस तरीके की रचनाएं रची और अन्य प्रकार की जो रचनाएं थी वो मानो यहाँ पर दब सी गई हों। और यही चीज़ है कि इसी के चलते जो आलोचक हैं या जो विद्वान हैं वो इस काल को क्या कहते हैं, कुछ ने श्रृंगार काल नाम दिया, कुछ ने अंधकार काल, कुछ ने कला काल नाम दिए। तो ये थे महत्वपूर्ण आलोचकों की दृष्टि में हमारे रीतिकाल के संबंध में अलग अलग विद्वानों के अलग अलग कथन।
पूरे के पूरे जो भी इसका नामकरण था, इसका विभाजन था, वो मैंने आपके बीच में रख दिया है। अगर इस लेक्चर में मुझसे कहीं कुछ एक गलती हो गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक कह सकते हैं, ताकि हर एक स्टूडेंट तक अच्छे से अच्छी जानकारी प्राप्त हो सके। एक बार फिर से दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।